ये finally Acusense E S S D D V R launch हो गए, I D S series में लॉन्च हो गए हैं। काफ़ी चीज़ें उसमें नया डाला हुआ है, लेकिन आपको जो समझना है वो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि क्वालिटी वाइज कुछ चेंजेस है जो आप अगर नहीं समझेंगे तो निश्चित तौर पे बाद में फंस जाइएगा। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, बहुत ज़रूरी है। I D S launch हो चुका है एच क्यू एच आई में, एच यू एच आई में क्या क्या फीचर्स है, क्या स्पेसिफिकेशन है, आपके लिए सही है कि नहीं, और Hikvision ने क्या चालाकी की है इसमें, उसके बारे में आप सभी को आज बताने वाला हूँ। वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। शुरू करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले मैं आपको कुछ मैं बता देता हूँ कितने जो है ई एस एस डी से रिलेटेड लॉन्च हुए हैं और कितना उसमें ई एस एस डी जो स्टोरेज है वो कितना है। D S dash E zero four H G H I dash B इसमें तीन सौ तीस जी बी का ई एस एस डी है। D S dash E zero four H G H I E इसमें वन टी बी का एस एस डी है। इसके अलावा D S E zero four H G H I D इसमें पाँच सौ बारह जी बी का एस एस डी है। D S dash E zero eight H G H I B इसमें पाँच सौ बारह जी बी का ई एस एस डी है। D S dash E zero eight H Q H I D इसमें वन टी बी है और इसमें zero four H Q H I B इसमें पाँच सौ बारह जी बी है। तो ये पहले से लॉन्च हुए तो मैंने एक बार सारी चीज़ों को रिकैप कर दिया। अब जो फाइनली लॉन्च हुआ है उसके बारे में बात करते हैं। I D S में आपका एच क्यू एच आई में चार चैनल और आठ चैनल के लॉन्च हुए हैं, जिसमें I D S E zero four H Q H I D one T B E S S D के साथ और E zero eight H Q H I B ये भी one T B S S D के साथ लॉन्च हुए हैं। अब इसमें क्या खास बातें हैं, क्वालिटी वाइज कहाँ पे चला के Hikvision ने की है, उस पर बात करेंगे। देखिए मोशन डिटेक्शन 2.0 है, जो जाहिर सी बात है अब सारे Acusense DVR में आ रहे हैं, ये बहुत अच्छी बात है। अब जो ट्विस्ट है कंपनी की ओर से वो समझ लीजिए, वो मैं आपको पहले बता देना चाहता हूँ। थ्री के ट्वेल्व एफ पी एस पे इस पर रिकॉर्ड करता है थ्री के, जबकि आपको पता होगा कि हार्ड डिस्क वाले पे थ्री के सपोर्ट नहीं करते थे। हाँ, ये जो डुअल मोड वाले जो नए आए हैं हाइब्रिड वाला, वो सपोर्ट कर रहा है, बट क्लियरिटी कम आ रही है। तो इसमें थ्री के सपोर्ट कर रहा है ट्वेल्व एफ पी एस पे, फोर एम पी और two M P fifteen F P S पे आपको रिकॉर्ड करके देगी। ये बहुत बड़ी बात है, फिफ्टीन एफ पी एस पे, पंद्रह एफ पी एस पे। लेकिन अगर आप हार्ड डिस्क वाले पे जाते हैं, जो एच क्यू एच आई वाला जो DVR था I D S series का, उसमें four M P fifteen F P S पे था, पंद्रह एफ पी एस पे था, लेकिन two M P twenty five F P S पे था। अगर दोनों में कंपैरिजन करें तो क्वालिटी वाइज स्टोरेज ज़्यादा दे, इसके लिए कंपनी ने इसे कम कर दिया, यानी 25 एफ पी एस से 15 एफ पी एस पे कर दिया। ये ध्यान रखिएगा, इसमें आपको ये चीज़ें मिलेगी और इस कारण से वन टी बी में आपको टू वीक्स स्टोरेज के लिए बताया जा रहा है। चार चैनल में भी टू वीक्स स्टोरेज है और एट चैनल में भी E zero eight H U H I B वाले में भी कहा जा रहा है कि टू वीक्स स्टोरेज देंगे। तो ये खेला कुछ ऐसा है। ऑडियो कोएक्सियल सपोर्ट करेंगे, एक आईपी कैमरा सपोर्ट करेगा चार चैनल में जो सिक्स एम पी तक के होंगे, और आपका आठ चैनल में दो आईपी कैमरा सपोर्ट करेगा, जो कि सिक्स एमपी तक के आप यूज़ कर सकते हो। H D C V I up to four M P तक सपोर्ट करेगा। अदर ब्रांड के कैमरे आप फोर एम पी तक का आप इसमें यूज़ कर सकते हो। तो ये थी H Q H I D चार चैनल वाला और H Q H I B ये आपका आठ चैनल वाला। अब ट्विस्ट देखिए क्या होता है। अब एच यू एच आई में भी लॉन्च हुआ है। एच यू एच आई में क्या डिफरेंस है वो देख लीजिएगा। I D S E zero four H U H I dash B one T B E S S D है। यहाँ पर भी कहा जा रहा है कि टू वीक्स का स्टोरेज आपको मिलेगा। मोशन डिटेक्शन टू पॉइंट ओ है। अब यहाँ पर eight M P eight F P S पे रिकॉर्ड करेगा, जो कि आपको पहले जो आपको हार्ड डिस्क वाले जो DVR है उसमें भी यही चीज़ है। थ्री के वाले ट्वेल्व एफ पी एस पे, इसके अलावा फोर एम पी के कैमरे जो है फिफ्टीन एफ पी एस पे, थ्री एम पी के कैमरे एटीन एफ पी एस पे, टू एम पी के कैमरे ट्वेंटी फाइव या थर्टी एफ पी एस पे आपको रिकॉर्ड करके देगी। अप टू टू चैनल आपको आईपी कैमरा सपोर्ट करेगा, दो आईपी कैमरा आप इस पर यूज़ कर सकते हो। चार चैनल का है, ये अच्छी बात है, लेकिन ये एट एम पी तक के आप आईपी कैमरा यूज़ कर सकते हो, तो ये भी अच्छी बात है। ये भी सेम एज इट इज़ उठाकर लाया गया है आपके हार्ड डिस्क वाले से। एच डी सी वी आई वगैरह जो भी हैं अदर ब्रांड के जो कैमरे हैं वो फाइव एम पी तक के आपको सपोर्ट करेंगे। तो अगर आप ई एस एस डी का DVR लेते हैं क्वालिटी वाइज, तो आपको एच यू एच आई में जाना होगा, क्योंकि एच क्यू एच आई में तो एफ पी एस का खेला कर दिया गया, ये आपने देखा ही, ये आप समझ गए होंगे। तो एफ पी एस जब कम होगा तो रिकॉर्डेड फुटेज में क्या होगा, लाइव व्यू में लगभग तो आपको ठीक दिखेगी, लेकिन जब आप प्लेबैक देखोगे या फिर आप किसी पिक्चर को बड़ा करने की कोशिश करोगे तो नॉइज़ काफ़ी ज़्यादा आएंगे। 15 एफ पी एस और 25 एफ पी एस में बहुत अंतर होता है और उसका खामियाजा आपको भुगतना पड़ सकता है। तो ये एक, इसको माइनर बोलिए मेजर बोलिए, अब आपके हाथ में है। अगर ई एस एस डी की खासियत को देखने जाइएगा तो पावर कम लेती है तो उसका एक अलग बेनिफिट है, साइज कम है उसका एक अलग फ़ायदा है। बट फिलहाल मैं अगर एच क्यू एच आई में कहूँ तो I D S में आपका हार्ड डिस्क वाला ही ठीक है, ई एस एस डी वाला मुझे सही नहीं लगता। हाँ, एच यू एच आई में आप, आप ई एस एस डी वाला DVR ले सकते हैं, Acusense DVR ले सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा अगर आप भूल गए लाइक करना तो। धन्यवाद।